Hello students, this is Deepali Garg. Welcome to Study Fusion. Guys, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं some common deficiency diseases in humans. तो गाइस इस वीडियो में हम डेफिशिएंसी डिजीजेस पढ़ने वाले हैं जो कि ह्यूमंस में हो जाती हैं जब कोई पर्टिकुलर सब्सटेंस की डेफिशिएंसी हो जाती है बॉडी के अंदर। तो गाइस इस वीडियो में हम देखेंगे कि ऐसे कौन से सब्सटेंस है जिसकी डेफिशिएंसी से कौन से टाइप की डिजीज होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइस जब बॉडी में डिफरेंट टाइप के न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है, जब हमारे डाइट के थ्रू प्रॉपर अमाउंट में न्यूट्रिएंट्स नहीं पहुंच पाते, तो गाइस डेफिशिएंसी डिजीज़ हो जाती है। पर्टिकुलर टाइप का जो न्यूट्रिएंट होता है, अगर वो डेफिशिएंसी हो गई उसकी बॉडी में, अगर कमी हो गई उसकी, तो डिफरेंट टाइप की डिजीजेस हो जाती हैं, ठीक है। तो गाइस ये कुछ न्यूट्रिएंट्स हैं जिनकी डेफिशिएंसी से ये डिफरेंट टाइप की डिजीजेस हो जाती हैं, ठीक है। तो गाइस फर्स्ट देखिए प्रोटीन। गाइस अगर बॉडी में प्रोटीन की डेफिशिएंसी हो जाती है, मेनली जो छोटे बच्चे होते हैं उनको, mainly one year to five years के जो बच्चे होते हैं, अगर उनको उनकी बॉडी में प्रोटीन की डेफिशिएंसी हो जाती है तो एक डिजीज़ होती है क्वाशियोरकर, ठीक है। गाइस क्वाशियोरकर में लॉस ऑफ एपिटाइट हो जाता है, मतलब भूख नहीं लगती, वेट लॉस हो जाता है, ठीक है। जो स्किन होती है वो ब्लैकिश हो जाती है, जो बेली होती है वो बाहर की तरफ निकल आती है, ठीक है। तो गाइस ये जो क्वाशियोरकर बीमारी होती है मेनली एक साल से लेकर फाइव साल के बच्चे तक को हो जाती है, ठीक है। देन गाइस अगर बॉडी में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट एंड फैट तीनों की ही अगर डेफिशिएंसी हो जाती है तो डिजीज़ होती है मैरास्मस। गाइस ये जो मैरास्मस डिजीज़ होती है ये एक साल तक के बच्चे को हो जाती है। अगर उसकी बॉडी में प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और अगर फैट की कमी हो जाती है तो उसको मैरास्मस डिजीज़ हो जाती है, जिसमें उसकी जो बॉडी होती है बहुत ही ज़्यादा थिन हो जाती है और जो उसकी बोन्स होती हैं वो दिखने लगती हैं, जो रिब केज होता है ये दिखने लगता है, ठीक है। प्लस जो वेट होता है वो बहुत ही कम हो जाता है, अंडर वेट हो जाता है, ठीक है। देन गाइस नेक्स्ट है विटामिन ए। अगर बॉडी में विटामिन ए की डेफिशिएंसी हो जाती है देन दो टाइप की डिजीज होती है, xerophthalmia and night blindness. Guys xerophthalmia में जो हमारी आई में कॉर्निया होता है वो ड्राई हो जाता है और नाइट ब्लाइंडनेस में डिम लाइट में प्रॉपरली दिखाई नहीं देता पर्सन को, ठीक है। तो अगर विटामिन ए की डेफिशिएंसी हो जाती है बॉडी में तो याद रखिएगा दो टाइप की डिजीज होती हैं, ज़ेरोफ्थैल्मिया एंड नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक है। देन नेक्स्ट है विटामिन बी वन। गाइस अगर विटामिन बी वन की डेफिशिएंसी हो जाती है बॉडी में देन बेरी बेरी डिजीज होती है। गाइस बेरी बेरी डिजीज में लॉस ऑफ एपिटाइट हो जाता है, भूख नहीं लगती है, बॉडी बहुत ज़्यादा वीक हो जाती है, ठीक है।
Then guys next है विटामिन बी टू। अगर विटामिन बी टू की कमी हो जाती है बॉडी में then काइलोसिस हो जाता है। गाइस इस बीमारी में इन्फ्लेमेशन होने लगता है, ठीक है, बॉडी में पेन होने लगता है, ठीक है। Then next है नियासिन। गाइस अगर बॉडी में नियासिन की कमी हो जाती है then pellagra हो जाता है। गाइस पेलेग्रा में स्किन पे इन्फ्लेमेशन होने लगता है, ठीक है, तो स्किन पे इन्फ्लेमेशन होता है प्लस बहुत ज़्यादा वीकनेस आ जाती है, ठीक है। Then next है विटामिन बी ट्वेल्व। गाइस अगर विटामिन बी ट्वेल्व की बॉडी में कमी हो जाती है then pernicious anaemia हो जाता है। गाइस इस केस में जो ब्लड ब्लड में जो आरबीसीज का नंबर होता है वो कम हो जाता है। आरबीसीज का नंबर कम होने का मतलब हीमोग्लोबिन कम हो जाता है और जो बॉडी है बहुत फटीग हो जाती है, थकान महसूस होती है, बहुत वीक बॉडी हो जाती है, ठीक है। Then next है आयरन। गाइस अगर आयरन की कमी हो जाती है बॉडी में then microcytic anaemia हो जाता है। गाइस माइक्रोसिटिक अनीमिया का मतलब कि ब्लड में जो आरबीसीज होते हैं, आरबीसीज का जो साइज होता है वो नॉर्मल साइज से छोटा हो जाता है। माइक्रो मतलब छोटा साइज हो जाना, तो जो आरबीसीज होते हैं उनका साइज जो नॉर्मल साइज होता है उससे छोटा हो जाता है, जिसके थ्रू जो हीमोग्लोबिन होता है उसकी कमी हो जाती है। तो जो आरबीसीज का जो रेड कलर होता है वो थोड़ा डल होने लगता है, कम रेड होने लगता है, ठीक है। Then guys next है विटामिन सी। अगर बॉडी में विटामिन सी की कमी हो जाती है तो एक बीमारी होती है स्कर्वी। गाइस इसमें जो गम्स होते हैं बहुत वीक हो जाते हैं और गम्स में ब्लीडिंग होना स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। Then next है विटामिन डी। गाइस अगर विटामिन डी की कमी हो जाती है, मेनली बच्चों में होती है ये कमी, तो अगर विटामिन डी की कमी हो जाती है then rickets की बीमारी होती है। गाइस रिकेट्स में जो बोन्स होती हैं वो बहुत वीक हो जाती हैं और बोन्स का बोन्स में जो कैल्शियम और फॉस्फोरस प्रेजेंट होता है वो लॉस होने लगता है, जिसकी वजह से जो बोन्स होती हैं वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती हैं, ठीक है। Then guys next है विटामिन के। अगर विटामिन के की कमी हो जाती है बॉडी में then haemorrhage हो जाता है, ठीक है। गाइस हैमरेज में जो ब्लड क्लॉट होता है वो प्रॉपरली नहीं हो पाता है, ठीक है। Then next है फ्लोरीन। गाइस अगर फ्लोरीन की कमी हो जाती है बॉडी में then dental caries बीमारी हो जाती है, टूथ डिके होने लगता है, कैविटी हो जाती है टीथ में और बहुत ज़्यादा इन्फ्लेमेशन होता है, पेन होता है, ठीक है। Then next है आयोडीन। गाइस अगर बॉडी में आयोडीन की कमी हो जाती है, मेनली आयोडीन की कमी जब हम आयोनाइज्ड सॉल्ट नहीं खाते तब होती है, मेनली हिली एरियाज में होती है, क्योंकि उनके जो सॉल्ट होता है, उनके जो डाइट होती है उसमें आयोडीन की कमी होती है, क्योंकि उधर जो सॉइल होता है उसमें आयोडीन प्रॉपर अमाउंट में नहीं होता, ठीक है। तो गाइस अगर आयोडीन की कमी हो जाती है बॉडी में then disease होती है गोइटर। गाइस गोइटर डिजीज में जो नेक होती है वो पूरी स्वेल अप हो जाती है और जो थायराइड ग्लैंड होता है वो भी स्वेल अप हो जाता है, ठीक है। तो गाइस ये कुछ न्यूट्रिएंट्स हैं जिनकी डेफिशिएंसी की वजह से, जिनकी कमी की वजह से बॉडी में ये डिफरेंट टाइप की डिजीजेस हो जाती हैं, ठीक है। तो गाइस ये टेबल बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा एंड इसको नोट कर लीजिए। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो गाइस अब मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए गुड बाय।